और सीधे आपको लिए चलते हैं shahdol, जहां मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव संबोधित कर रहे हैं। आइए सुनते हैं।
जब मैं शिक्षा मंत्री था, उसके पहले मध्य प्रदेश विकास के लिए टूरिज्म का जो काम चलता है, तो टूरिज्म विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष था और उस समय भी मैंने shahdol के अंदर कई कई अलग अलग प्रकार के काम किए थे। आज ये हमारी कलचुरी कालीन विराटेश्वर भोलेनाथ की कंकाली माता को दोनों हाथ जोड़ के प्रणाम करता हूं। आपने इस shahdol की नगरी को वसुंधरा में वसुंधरा, विराट की नगरी वसुंधरा, क्या बात है। ये हमारा shahdol का पूरा क्षेत्र महाभारत कालीन विराट नगरी, जिसको आधार पर पांडवों ने भी अपना समय गुजारा था, ये उस नगरी की याद दिलाती है जहां पर हमारे अपने भले वनांचल के रहने वाले नागरिक गण है, भाई है, बहन है, लेकिन अपनी निष्ठा से, अपनी अंदर की अंतर की मन की भावना से न केवल प्रकृति को प्रेम करते हैं, बल्कि अपने इस लोकतंत्र की मिसाल बनकर के सर्वाधिक रूप से हमारी पार्टी के प्रति विचार और विश्वास व्यक्त करते हैं। यही कारण है कि पूरा का पूरा जिला अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार के साथ आया, उसमें से हमारा shahdol जिला भी आया है, अनूपपुर भी आया है और उमरिया भी आया है। पूरा का पूरा संभाग दोनों हाथ जोड़ करके वाकई आपका आभार मानता हूं। यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, नरेंद्र मोदी जी का नाम लेते ही करंट आ जाता है हम सबको, हम सब आनंदित हो जाते हैं। और ऐसा लोकतंत्र का मुखिया जिसका जीवन का क्षण क्षण अपने देश की प्रगति के लिए, अपने नागरिकों की भलाई के लिए, जिसने केवल इस देश में चार श्रेणी बना करके सबको अपने विकास के रथ के साथ करने का प्रयास किया, किसान, महिला, युवा, गरीब, अब इनको छोड़ दो तो बचेगा क्या? अर्थात पूरे देश के 142 करोड़ देशवासियों के लिए जो लगातार जी रहे और आगे बढ़ रहे हैं सबके लिए, ऐसे नरेंद्र मोदी जी को आपके माध्यम से जिस प्रकार से आपने हमारा साथ दिया है, मैं नरेंद्र मोदी जी का अभिवादन करता हूं आपके माध्यम से कि हमारे इस विकास के आयाम को जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी जी अपने इस अलग-अलग प्रकार की योजना लेके चल रहे हैं। 15 तारीख को फिर एक योजना, जनमन योजना है ना, कहां से मिलेंगे अपन, है ना, अनुसूचित जनजाति विभाग से, और ये भी ट्राइबल बहुल है अपना shahdol पूरा ट्राइबल बहुल है। और ये ट्राइबल के लिए खास करके वर्तमान के दौर में मोदी जी जो काम कर रहे हैं वो कोई ने नहीं किया, भूतो न भविष्यति, इतना काम मोदी जी कर रहे हैं। हमारे अपने अन्न, श्री अन्न, मिलेट, आप बताइए कैसे लोग हैं जो हमारा वर्षों वर्षों से खा करके आनंद के साथ शरीर बदलस करने का हमारी परंपरा थी, उस अन्न को गरीबों का अन्न करके एक तरफ रख दिया। और सच मानिए, आप बताइए, ये आप अपने किसी अच्छे पंडित से कहिए, कहीं भी पूजा कराते हो और पूजा में जब वो कंकु रोली लगाएंगे तो सिर पे गेहूं लगाएंगे क्या? क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमारे देश का धान अगर है तो चावल है, कोदो है, कुटकी है, ज्वार है, बाजरा है, ये हमारे देश का अन्न है। इस नाते से हमारे मस्तक पर धारण करते हैं, इस नाते से हमारी पूजा पाठ में उसका उपयोग करते हैं। लेकिन जाने अनजाने हमारे अपने मूल अन्न को एक तरफ रख करके जो हमारे गरीब आदिवासी भाई बहन बड़ी पैमाने पर उत्पादन करते हैं, उनको लगातार गरीब बनाने के लिए उनके जीवन में एक तरह से अपनी निराशा लाते हुए ये गरीबों का अन्न किया। मुझे इस बात का गर्व है, नरेंद्र मोदी जी ने वो सम्मान वापस दिलाया है कि अगर पौष्टिक और शुद्ध आहार करना है, अपने आप को शरीर को अच्छा रखना है, तो मिलेट का अर्थात मोटे अनाज का वर्तमान में बाजार बनाते हुए। और मुझे इस बात की प्रसन्नता है, आपकी ये धरती तो रानी दुर्गावती वाली धरती है। पिछले समय हमने जबलपुर के अंदर कैबिनेट की थी, हमने निर्णय किया कि अगर पहली कैबिनेट करना होगी तो पहली कैबिनेट रानी अवंतीबाई और अवंतीबाई के साथ साथ रानी हमारी दुर्गावती, दोनों को स्मरण करके हमने कैबिनेट उनको समर्पित की। और क्यों नहीं करना चाहिए? हमारे यहाँ तो अपने इस देश की संस्कृति है, हमारे यहाँ अपने इस देश के अंदर के अनेकानेक उदाहरण भरे पड़े हैं, जब माता और बहनों ने अपने पुरुषार्थ से, अपने पराक्रम से देश के लिए मार्ग बताया। आपको ध्यान में होगा, मुगलों की सत्ता को चुनौती देने के लिए आगे बढ़कर के जिसने अपने पूरे देश का अलग से मार्ग प्रशस्त किया, ऐसी महारानी रानी दुर्गावती का भी ये क्षेत्र रहा है, हम उनको स्मरण करें। और उसी आधार पर, रानी दुर्गावती के आधार पर हमने अपनी उस दुर्गावती योजना चालू की है, जिसके माध्यम से हम कोदो कुटकी के खरीदने पे एक हजार रुपया कुंटल अलग से देने वाले हैं। इसका निर्णय हमने रानी दुर्गावती के नाम पे किया है। दस रुपए किलो, अर्थात निश्चित रूप से एक हजार रुपया कुंटल अब हमारा अपना यहाँ का अन्न बेचेंगे तो उसमें लाभ मिलेगा। मैं आज जहां आया हूं, अपने अलग अलग प्रकार की बहुत सारी योजना लेके आया, लेकिन आज का समय तो थोड़ा अलग टाइप का है, थोड़ा विलंब से आया हूं, इसकी क्षमा भी चाहता हूं। मैंने पहले भी कहा है, shahdol में सुपर फूड सहजन, जिसको मुनगा बोलते हैं, उसकी उपज बहुत होती है। ये दस दूसरे राज्यों में भी जाता है और टेस्ट इतना बढ़िया है कि उंगली चाटते रह जाओ, इतना आनंददायक बनता है। उसका जो टेस्ट आता है वो, वो जो एक बार जिसके जीवान पे आता है वही महसूस करता है। हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने इस जिले के अंदर बेगा, गोंड, कोल जनजातियों की ये जो अपनी बड़ी आबादी है, जिनके आधार पर ये हमारी पहाड़ी और वनांचल ये अलग से अपनी पहचान बनाने में पहाड़ों के कारण से, कई व्यवस्थाओं के कारण से पीछे रह जाता है। अब जरूरत नहीं रहेगी। सबसे ज्यादा तेज गति से विकास करने वाला कोई संभाग होगा तो वह अपना shahdol संभाग होगा। ये निर्णय भी हमने किया है। किसी बात की कोई कमी आपको आने नहीं दी जाएगी। अभी मनीषा जी ने हमारे सामने बात रखी, आप बताओ पूरे प्रदेश के अंदर एक कॉलेज को विश्वविद्यालय में बदलने वाला कहीं रिकॉर्ड बना है तो वो हमारा अपना ये shahdol का अपना कॉलेज बना है, जहां पर हमने कैंपस यूनिवर्सिटी बनाई है। लेकिन कैंपस यूनिवर्सिटी में भी बहन ने एक मांग रखी, सारे जनप्रतिनिधियों ने मांग रखी कि हमको कॉलेज की कमी पड़ रही है, तो मैं एक कॉलेज और देने की घोषणा करता हूं। निश्चित रूप से आपके shahdol के अंदर एक और नया कॉलेज खोला जाएगा, जिसके माध्यम से आपकी जो पुरानी मांग है आपके इस विश्वविद्यालय के अंदर एक अकेले खड़े होने से थोड़ी काम चलता, मांग तो सब रहे थे, ताली बजाओ तो सब बजाओ, आनंद आना चाहिए। आपके लिए कोई नए कॉलेज की घोषणा कर रहे हैं और कॉलेज की घोषणा करते हैं तो कॉलेज किसी के आनंद के लिए नहीं होता है। कॉलेज आने वाली पीढ़ी के लिए विकास का नया दरवाजा खोलता है, जिसके बलबूते पर नया भविष्य गढ़ने के लिए एक नई संभावना निकलती है। और ऐसे समय में जब नई शिक्षा नीति लेकर के माननीय नरेंद्र मोदी जी ने हम सबको आह्वान किया, मुझे इस बात की प्रसन्नता है, यशस्वी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान की सरकार में मैं शिक्षा मंत्री था, हमने नई शिक्षा नीति लागू करके पूरे देश में सबसे पहले अगर किसी ने शिक्षा नीति लागू की है तो हमने लागू की थी, मध्य प्रदेश के अंदर लागू की थी। और उसके माध्यम से हमने उस शिक्षा नीति के अंदर सभी प्रकार के विषयों को जोड़ते हुए विद्यार्थी का सर्वांगीण विकास हो। डिग्री अगर लेने जाए विद्यार्थी तो लगना चाहिए कि हाँ हमारा कोई विद्यार्थी है। अरे हमारे विद्यार्थियों के अतीत के उदाहरण तो देखो, भगवान राम का उदाहरण, वो अपने गुरुकुल में जाते हैं पढ़ने, और पढ़ते पढ़ते आपको ध्यान में अपनी मेधा से, अपनी प्रतिभा से उनकी कैसी पहचान बनती है। हमारे भगवान कृष्ण कंस को मारने के बाद, इतने बड़े पराक्रम के बाद, मौका तो ऐसा था और कोई होता देश तो कंस को मारने के बाद जो पराक्रम करता वो पहले कुर्सी पे बैठता, पहले सिंहासन पे बैठता। लेकिन मुझे गर्व है अपनी हिंदू संस्कृति पे भारतीय सनातन संस्कृति पे पांच हजार साल पहले भी कंस को मारने के बावजूद भी समाज जनों ने मिलकर के निर्णय किया कि भगवान कृष्ण ने भले पराक्रम कर दिया होगा बहुत बड़ा, लेकिन अभी शिक्षा बाकी है, क्योंकि वो गोकुल और वृंदावन से आ गए थे, इसलिए शिक्षा दीक्षा की जरूरत होना चाहिए। तो उज्जैन सांदीपनी आश्रम जाकर उनकी चौसठ कला, चौदह विद्या, चारों वेद सब प्रकार से निष्णात होकर के जब भगवान ने बाद का जीवन जिया, जिसके माध्यम से आज भी वो धर्म ग्रंथ, पवित्र धर्म ग्रंथ, भगवान कृष्ण को याद करो या पवित्र गीता को याद करो, अपने आप हम दोनों एक दूसरे के पर्याय के रूप में जाने जाते हैं। बोले गोपाल कृष्ण भगवान की। जीते जी गोपाल जो गाय पालने वाले परिवार से आते आते शासन की सभी व्यवस्थाओं में जीवन के उत्कर्ष आदर्श को जीते जीते, जिसने महाभारत के अंदर अपने ज्ञान से, पराक्रम से, पुरुषार्थ से और आखिरी में विराट स्वरूप से कर्म की शिक्षा दी। ये जो भावना हमारी संस्कृति की है कि आप मानवोचित संस्कार को धारण करके जो आएगा वो जाएगा, लेकिन आने और जाने के क्रम में अगर हम पृथ्वी पे आए हैं तो कर्म को हम सर्वोच्च स्थान दें। यही कारण है आज नरेंद्र मोदी जी की सरकार में भी नरेंद्र मोदी जी, जिनका अपना स्वयं का कोई परिवार नहीं है, लेकिन वो एक सौ बयालीस करोड़ देशवासियों को अपना परिवार मान के चलते हैं। ये जो आप अंदर का भाव है, ये सनातन संस्कृति का भाव है और इसी आधार पर हमारे विकास के सभी काम चल रहे हैं, एक के बाद एक, जीवन के सब क्षेत्रों में कोई क्षेत्र खाली नहीं छोड़ रहे हैं, हर क्षेत्र में विकास के नए नए कीर्तिमान बन रहे हैं। आप कभी अंदाजा लगा सकते हो राष्ट्रपति कोई अनुसूचित जाति परिवार से हो सकती है? ये केवल एकमात्र कारण से हुई है। यशस्वी प्रधानमंत्री ने कहा है कि हाँ, द्रौपदी मुर्मू हमारे इस देश की वासी है, उड़ीसा जैसे राज्य से जनजाति परिवार की है, लेकिन इस देश की प्रथम नागरिक बन सकती है। हम अपने राष्ट्रपति में भी आज मौका देकर के गौरवान्वित हैं। क्यों? क्योंकि हमने कहा कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया। जब हम सबको साथ लेके चलने की भावना करते हैं, सब सबको साथ लेके खड़ा करने की भावना करते हैं, तो हमको ये निश्चित रूप से जातिवाद के भेद से भी बाहर आना पड़ेगा। हमको सबको साथ में खड़ा रख करके दिखाना पड़ेगा कि जो हम कह रहे हैं वो करके दिखाएंगे। हम अपने डबल रोल की जिंदगी से पूरा नहीं कर सकते, इसलिए हमारी जिन पे आस्था है वो आस्था का प्रकटीकरण भी होना चाहिए। और आस्था का प्रकटीकरण करने में अगर सुप्रीम कोर्ट साथ में आती है, अब बताइए अयोध्या के अंदर भगवान राम के निर्माण के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया, कोई ने मन से बनाया क्या? अरे सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का पालन करने के लिए सरकार के पास छप्पन इंच के कलेजा वाले यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, जिन्होंने कहा है कि हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भगवान राम का मंदिर बनना चाहिए, तो नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि निश्चित रूप से सुप्रीम कोर्ट निर्णय करे और हम लागू करेंगे। आप स्मरण करो, आज से 36 साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि तीन तलाक गलत है, लेकिन देश में जो सरकार थी और उसके प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, उनमें ये हिम्मत नहीं थी सुप्रीम कोर्ट के लागू किए निर्णय को देश में लागू करा सके। इसलिए जो निर्णय कोर्ट ने दे दिया उसको संसद के माध्यम से बदल दिया। अरे भाई क्यों? मुस्लिम बहनें हमारी नहीं है क्या? उनके जीवन में आने वाले कष्ट का एहसास नहीं है क्या? लेकिन मुझे इस बात की प्रसन्नता है, नरेंद्र मोदी जी हिंदू मुस्लिम में फर्क नहीं करते, इसलिए राम मंदिर का सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, वो उसके लिए भी लागू करने के लिए आगे बढ़े। और पुराना सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उस फैसले को भी छप्पन इंच वाले माननीय नरेंद्र मोदी जी ने लागू करके बता दिया कि देश ऐसे अच्छे फैसले का इंतजार करता। अभिनंदन करे माननीय नरेंद्र मोदी जी का। सरकार होती काय के लिए? सरकार इसी बात के लिए होती है कि जीवन के किसी भी कष्ट के समय में, कोई भी कठिनाई में, कोई भी तकलीफ में सरकार का अपना एक आशियाना, सरकार की अपनी छतरी, सरकार की अपनी सहायता हिम्मत के साथ होना चाहिए। इसलिए कोविड जैसे खराब समय में भी डंके की चोट अपने पूरे देश की न केवल रक्षा की, बल्कि हमने देखा जो बच्चे विदेश में थे, जिनको कहीं शिक्षा के कारण कोई रूस में था, कोई यूक्रेन में था, जो जहां था हर जगह से उनको ला करके अपने घर में एक एक बच्चे को पहुंचा करके इस बात को सिद्ध किया कि न केवल देश के अपने नागरिकों की रक्षा कर सकते, बल्कि दुनिया में जहां कहीं भी जरूरत पड़े सरकार के माध्यम से उनकी मदद करने के लिए भी कोई सरकार अगर सक्षम है तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार सक्षम है। मैं आज के इस अवसर पर आप सबको आश्वस्त करना चाहता हूं, आपने वाकई अपने हृदय कमल से हमारे पे जो विश्वास व्यक्त किया है, विकास पे जो विश्वास किया है, हमारी अपनी पार्टी भारतीय जनता पार्टी पे जो विश्वास किया है और हमने जो संकल्प पत्र घोषणा पत्र के माध्यम से दिया है, एक एक अक्षर वैसा का वैसा ही नीचे उतरेगा। हमारी सरकार पांच साल के लिए बनाई हुई है, पूरी की पूरी सरकार सभी कामों को लागू करेगी। और अभी तो बाईस तारीख को राम मंदिर का मसला हमारे सामने आ रहा है। बोलो प्रभु रामचंद्र जी महाराज की।
निश्चित रूप से हमारी सरकार जिस जिस मार्ग से राम भक्त जाने वाले हैं उस मार्ग पे सबका अभिनंदन करने के लिए पुष्प वर्षा करके उनका स्वागत करेगी, वंदन करेगी। हमारे उसके बाद 26 जनवरी का समय आने वाला, आजादी के अमृत काल का प्रारंभ है। आजादी के अमृत काल में अलग-अलग राज्य के जिलों के अंदर जिसकी जैसी आवश्यकता है, उद्योग की, व्यापार की, व्यवसाय की, पशुपालन की, कृषि की, जहां जहां जैसी आवश्यकता होगी सभी क्षेत्रों में समान रूप से विकास करेंगे। आज के इस अवसर पर मैं आप सबको एक बार फिर बधाई देना चाहूंगा। आपने हमारे पे विश्वास किया, इस आभार कार्यक्रम में वाकई आपने जिस प्रकार से बड़ी संख्या में आकर यह समर्थन दिया है, मैं सारी जिंदगी इस क्षण को नहीं भूलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी का प्रेरक उद्बोधन हम सब लोगों के यहाँ पर प्राप्त हुआ। एक बार जोरदार करतल ध्वनि से माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी का स्वागत, वंदन, अभिनंदन करें। अब मैं कार्यक्रम को शीघ्रता से आगे बढ़ा
तो ये आप सुन रहे थे मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को। तमाम बड़ी बातें उनकी तरफ से आज कही गई हैं।
मैं आवाज लगाऊंगा और।
ना सिर्फ शहडोल पर केंद्रित कार्यक्रम बल्कि पूरे ही प्रदेश को एक तरह से संबोधित किया है। हर वर्ग का ख्याल रखा जाएगा, इस बात का भी जिक्र।